best laptop for all categories तो बई अगर आप ऐसा प्रो काम करते हो आप प्रोफेशनल काम करते हो आप क्रेटर काम करते हो मैं सभी के लिए आज laptop बताऊंगा तो वीडियो के साथ पने रहे ना इसके बड़ मत करना स्टारट करते हैं वीडियो को मैं इतना क्या दना चाओन है इसप्राइज की बाद करेंगे आपका पटर्चीट यार मेंने रखे है चार लच्ट säण Soum अगर आपने अज़ा प्रफैशनल काम काम करना आज़ा प्रो काम करना as a developer काम करना है जाँ फिर अगर आपने as a creator काम करना है तो ज़्यादा समय खराब नहीं करते हैं number 4 की बात करते हैं number 4 पर यार मैंने रखा M.I.C. Creators को अगर इस laptop की बात करूँ तो यार नाम से पता चलड़ा कि आपको M.I.C. Creators तो best है for Creators के लिए प्लस इसके models बगारा बहुत देखनी को मिल जाथा आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी 8GB RAM भी मिल जाएगी आपको 4GB Graphic Card भी मिल जाएगा आपको 6GB Graphic Card भी मिल जाएगा इसकी display quality बहुत रही है जो कि 144 Refreshed के साथ देखनी को मिल जाएग अगर आपने ऐसा प्रो काम करना ऐसा प्रफेशनल काम करना आपके लिए पॉफेक्ट डील हो सकते हैं आप जा सकते हो M.I.C. Creators की और ठीक है आगे बात करते हैं नमबर थ्री की नमबर थ्री पर यार मैंने दख्खा है Asus Rock Zapples G14 को अगर इस लैप्टाप की बात करूँ तो 2020 में सबसे जादा बिकने वाला सबसे जादा पसंद किये जाने वाला ये लैप्टाप है बिकर्ज इसके जो डिजान होगे इसके कलर होगे प्लस इसकी बैक सैड में आपको LED लाइटिंग देखने को मिल जाती अगे बात करते हैं नूमेर टू की नूमेर टू पर यार मैंने रखा है अगर इस लैप्टाप की बात करूँ तो यार इसका स्टालिस डिजान तो मिली जाता है उसके साथ साथ भी स्पैसिफिकिशन इसके पूरे लूटरिम मिल जाते है प्लस मैं आपको बता देना है जाता हूँ, सभी के लिंक मैंने प्रवाइड के हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखनी को मिल जाएंगे, अगर मैं इस लैप्टाप की बात करूँ, तो ये 90,000 के बज़र में आपको लैप्टाप मिल जाएगा, एंड, पर अगर आप 90,000 क पर कोई भी काम करना जाते हो, वीडीयो आइटिंग करना जाते हो, जाते हो, आपके लिए ये लैप्टाप भी मैं डियांदने ह conservative perspective display sport करता है जो कि इसका plus point देखने को मिल जाता है इसके और भी specification बहुत आते हैं आपको dual fan मिल जाते हैं एंटी डेस्ट कूलिंग मिल जाते हैं डिस्प्ली quality इसकी भी बहुत तगड़ी है एंड अगर मैं बात कुरूँ है इसका प्राइस तो यार दो लाग के बज़र तक भी चला जाता है ठीक है यह स्टार्ट हो जाता है एडी था उसे असी हजार के बज़र से स्टार्ट हो जाता है एंड इसका प्राइस दो लाग के बज़र तक को पूरे लुडड मेल जाते हैं अभी आगे बात करते हैं अगर आपका बज़ेड़ 1,0010 native वे लेकर अगर आपको बज़ेड 1,000 bang hu ni6500 की बात कर लेते हैं तो भी बात करते हैं अगर आपका बज़ेड 1,000010in लेकर 1,000040ijn हो जाते हैं अभी हम में इस प्राइज रेंज की बात करते हैं प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूं भी मैं आपको डीपली नहीं बता रहा है विकस मेरी वीडियो को लेंग्स ज्यादा बड़ा हो जागा है उसका कोई फैदा नहीं है प्लस भर आपको ऐसा फिलीजुफटोप बताने वाला हूं तो सब्से पहले बात करें लेख holy model Pro Master की बात करूं आपको बैस्ट आफर के लिए पर गीमिग के युदे के लिए अगर आपने हाइस सैटिंग पे गीमिंग कर नी है जा अगर आपने फोर के वीडियो एक्टिंग करने हैं आपके लिए बैस्ट दील हो सकता है इस सर्पेडियेटर मैंने लिंक पर वाइड किया आपको डिस्क्रिपिशन बॉक्स में देखनी को मिल जागा अगर इस लैप्टॉप की बात करूं आपको वान फॉरी फो रिफ्रेश्ट दे गी तो आप इसको चाया आगना जाना चाते हो अगर आपको वीडियो आइटिंग करने करने है उसके सांथ लिए वीडियो करना चाहते हो तो वञ्या ग्रियो आइटिंग करना चाहते है और 3GP RAM मिल जागी RTX Graphic Card मिल जागा उसके बाद आपको इसमें राजन का पर साथ साथ देखनी को मिल जागा आपको राजन 7 देखनी को मिल जागा जो की बहुत है तगड़ा है अगर आपने कोई भी हैवी आपके लिए परफेक्ट डील हो सकती है आप इन दोनों लैप्टप के और जा सकते हो जितनी भी लोड़ेट फाइल पर काम करना आप कर सकते हो तो यह अभी मैंने आपको दो लैप्टप बता दिया है अभी बात करते हैं अगर आपको एक क्लासिक डिजांच चाहिए प्रीम 11 डेखने को मिल जाएंगी आपके इसमें 16 GB भी मिल जागी में आपको 32 GB भी मिल जागी आपको 8200 vos धीच possibilities مलते आप देख झांच लेना आब आप मैंने waktu इस अर धार लेक्सर पर 3 को अगर शli.... पर मैंने रखिएंक इस ल्आपकि 2 대해서 आप타ाप यह को यूज कर सकते हो बहुत लाइट वीड देखने को मिलगा क्लासी डिजान है, इसके कलर्स हो वा रढ़ा बहुत प्यारे देखने को मिलते हैं, अपको 8GB RAM भी मिल जागे, आपको 32GB RAM भी मिल जागे, मतलए जतना पहर करोगे, इसके जरूर करना आपको बहुत पसंद आने वाली है आगे बात करते हैं नमबर वन की नमबर वन पर यार मैंने रखिया HP Spectre X360 को अगर इस लैप्टाप की बात करूँ ये लैप्टाप स्टार्ट हो जाता है 90,000 से 90,000 से स्टार्ट हो जाता है और इसका प्राइस भाई दो लाग के पर भी चला जाता है ठीक है इसके भी इस प्राइस पेसिविकेशन बहुत है अगर आप देड़ लाग के परिड़ता क कलोगे उसमें आपको फूल एच्टी डिस्प्ले देखनी को मिल जाती है तो इसमें आपको 16GB RAM भी मिल जागी 8GB RAM भी मिल जागी 32GB RAM तक भी मिल जागी जाता है अब जा सकतो HP Spectre X360 किया तो यहार में स्पेसिविकेशन में आपको पांचो ही लैप्टॉप से बता दिये पांचो लैप्टॉप आपको पूरे लोड़िड मिल जाते हैं अगर आपका परेड़ वान लैक त्यांस लेके वान लैक फॉरी ताउसों ने इन में से सब्सक्राइब नहीं होने वाले आपको फुल लोड़िड लैक्टॉप देखने को मिल जाते हैं बिल्ड क्वाल्टी बहुत सही है उसके बाद डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत सही है स्पैसिविकेशन एक कॉर्णि भी आपको बहुत तगड़े मिल जाते हैं एंड मैं जो बहुत तगड़े होने वाले मैं जितने भी लैक्टॉप बताऊंगा वो बहुत तगड़े होने वाले हैं तीन लैक्टॉप बताऊंगा भी अगर आपको ऐसा गीमिंग करनी है वीडियो एटिंग करनी है उसके बाद फोटो एटिंग करनी है जा कोई भी हावी सॉफ्ट्य यूज करना आपके लिए मैं ती यडिये जाए दो सबसे पहले बता दो इसके वी वैरेड से अंड देखने को रेजिए को बिल जाते हैं बहुत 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 अगण बहुत अगड़ी है अगे बात करते है नमबर डू की नमबर टू पर यार मैंने रखा है M.I.C. GE666 रेडार को अगर इस लैप्ताप की बात करूं तो यार इसका डिजान कलर होगा रहा बहुत सही देखने को मिलते हैं आपको RGB लाइटिंग के साथ देखने को मिलेगा स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े हैं यह बात करते हैं नमबर वान की नमबर वान पर यार मैंने रखा डेल एलियन वीर मुझे लैप्टॉप यह बहुत ज्यादा पसंद है इसकी लुक एंड जो एलियन का बैक सैड में लोगो आता है जो वो RGB लाइटिंग के साथ देखने को मिलता यार उसकी लुक बहुत जाला सी एंड इसकी स्पैसिफिकेशन भी बहुत धगड़े है अगर आपने आज तक कोई भी हैवी सॉफ्ट्वे यूज करना है लास्ट् करते है अगर आपको ऐपको ऐसा प्रो कं करना जाते है करक часто करना चाRoad जाएवाल करना चाते हो आपके लिए मैं लैप्टप बताने लगाँ पांच लैप्टपब बताऊंगा बहुत तग्रे होने की नंबर वाग बन्सपा आप जाते हैं प्लस आपको टच्च स्क्रीन देखने को मिलते हैं मैं आपको पहले बूलना मैं बूल गया था सोरी आपको बताना आगे बात करते हैं नंबर फो की नंबर फो पाई यार मैंने रखिया डेल एक्सपी एक्सस सैवंटी अगर इस लैप्टाउप की बात करूं य यहek आपि आपने लैप्टाप यहलोगवर मैं बात करूं दीघेंङा बात करूं धुक्स के स्क्रीशन देखने को मिल जाते हैं आपको ौबर साथ्पैस्ट देखने को मिल जात कि बहुत हूं अगरे आपने घ्र ग्रेडिंग कर करने है एनिमेशन करते हो खाल ट्रा करते हो आपके लिए परफेक्ट स्परीड हो जैस स्क्रीन जैसेफिन gonna अगर आप लेप्टोप के आज लॉजांए कर सकते हो आगे बात करते हैं नामजेट कर लाइस नंबर recycling की number 2 and number 1 पर यार मैंने रखी है apple macbook 13 या apple macbook pro तो मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा सभी को पता है कि apple macbook की build quality का ऐसी है for creators के लिए for developers के लिए for as a pro आपने काम करना आपके लिए perfect deal हो जकती है बस मैं आपको इतना बोलना चाहता हूँ भी अगर आपने इस laptop के और जाना है तो आपने 16 GB RAM के और minimum जाना ही जाना है उसके नीचे आपने नहीं जाना विकाज आपके पैसे खराब हो जाएंगे अगर आपने 8 GB RAM के और जल गए ठीक है के लिए लाफ स्ट्रीम के लिए अपके लिए अपके लिए अपके लाफेक्ट लेना चाहते हो आप ले सकते हो 2021 में सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने हैं अब यह जादा बिकने वाले यह laptop है तो यह अगी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खर्टम अगर आपको मेरी विच्छ रबिया वीडियो को लाइक करते ना कमेंट करते ना शेर करते ना दोस्तों के गे दोस्तों के लाइक इंस्तागराए ऐस Salmi